My birth place written by Nirad C Choudhary. इसमें उन्होंने अपने डिस्क्रिप्शन दी है जो उनका होम टाउन था kishorganj में, bangkadesh में, उसमें उनकी जो चाइल्डहुड मेमोरीज थी उसके बारे में उन्होंने बताया है। जहाँ पर वो रहते थे वो कहाँ था, एक रिवर थी जो कि दो पार्ट्स में डिवाइडेड थी, जो कि एक पार्ट था वो, वो तो बहुत ही वेल कल्चर्ड वेल मैनर्ड था, जहाँ पर बहुत शॉप्स थी, टेंपल था और वो मॉस्क थी, बहुत कुछ था, जहाँ पर सभी लोग अपनी सारी कम्युनिटीज़ जो हैं वो जो कोई किसी को कोई भी काम था वो वहाँ पर काम भी कर लेते थे और अपनी जो रिलीजियस सेलिब्रेशंस है वो भी करते थे। और रिवर की दूसरी साइड बहुत ही जो उस टाइम पे जो उनका जो बॉयहुड टाइम था, तो उस टाइम पे वो क्या उन्होंने ऑब्जर्वेशन कैसी थी उनकी, उसके बारे में उन्होंने डिपिक्ट किया है कि वो दूसरा साइड था वो वहाँ पर क्या था कि प्रोस्टिट्यूट्स वहाँ पर रहती थी, उस, उस जगह को अच्छा नहीं कहा जाता था, वहाँ पर जाना भी अलाउड नहीं था, वहाँ पर कुछ भी अच्छा नहीं होता था, वहाँ कोई जो अच्छा well cultured well well manner family से बिलोंग करता था वो कोई भी पर्सन वहाँ ना तो जाता था ना ही उसके बारे में ज़्यादा बात करता था। तो अब जो रिवर की एक साइड थी जहाँ पर सारी सेलिब्रेशंस होती थी, जहाँ पर सब कुछ सारी आ, एक बड़ी मार्केट थी और बहुत बहुत सारी चीज़ें थी, उस उसमें उन्हें, उन्हें क्या क्या किस तरह की उनकी जो एक्सपीरियंस है वो कैसे हुए, कैसे उनको इतना कुछ देखने को मिला, समझने को मिला, उसके बारे में उन्होंने सारी बताया, सा, सब कुछ बताया है। वहाँ पर कैसी सेलिब्रेशन होती थी, कार फेस्टिवल होता था मानसून सीजन में, स्विंग फेस्टिवल होता था कृष्ण जी का, ईद होती थी अक्टूबर में। तो उस टाइम की जो उनकी सारी यादें हैं वो उन्होंने सारी डिस्क्राइब की हैं। वो कहते हैं कि kishorganj, ये सबसे पहले तो ये बता दूं कि ये ऑटोबायोग्राफी थी उनकी अपनी, autobiography of an unknown Indian, जो Nirad C Choudhary है उन्हीं की बुक है और बहुत ही मास्टरपीस उन, उनकी ये बुक है। उसका जो फर्स्ट चैप्टर है वो यही है कि जिसमें उन्होंने अपनी चाइल्डहुड मेमोरीज बताई हैं, My Birth place. दो इसमें उन्होंने अपना बताया है कि कैसे जब वो लोग रहते थे, जो जब वो छोटा सा कस्बा था bangkadesh में, वहाँ पर कैसी छोटी छोटी हट्स थी, बिल्डिंग्स थी, वहाँ पर इतना ज़्यादा ब्रिटिश एम्पायर, ब्रिटिश कॉलोनीज, इनका इतना राज नहीं था, किसी भी कंट्री, इंग्लिश कंट्री टाउन इसके बारे में ज़्यादा किसी को नहीं पता था। लोगों को अपना, लोग अपनी ही दुनिया में मस्त थे। वहाँ पर बहुत ही अच्छी लाइवली पिक्चर होती थी, बहुत अच्छा सीन था, जो रिवर है उसको भी सभी बहुत पसंद करते थे। जो एक पिक्चरेस्क डिस्क्रिप्शन है जो उसके टाइम का वो बहुत ही अच्छा बताया है। जो ब्रह्मपुत्र रिवर है उसका, वहाँ पर ऐसा लगता था कि जैसे इजिप्ट में नील नदी है वैसे यहाँ पर ब्रह्मपुत्र नदी है। किसी को कुछ भी अच्छा करना हो, चाहे किसी को नहाने के लिए पानी लेना हो या अपनी वर्शिप करनी हो या फिर अपने कपड़ों के लिए चाहिए हो या फिर कुछ अच्छा उन्हें सेलिब्रेट करना हो, कुछ भी करना हो तो वो यहीं पर आकर करते होते थे। तो ये एक तरह से एक कम्युनिटी हॉल कह सकते हैं जहाँ पर सभी लोग आकर मिलते थे जुलते थे, लोग एक दूसरे से बात करते थे, अपनी सेलिब्रेशंस करते थे।
लोग इवन अपनी काउज एलिफेंट्स को भी यहाँ पर वॉश करते थे। मानसून के टाइम में तो पूरे स्विंग पर होता था ये जो रिवर वाटर है, लोग यहाँ पर बहुत ही मज़ा करते थे, स्पेशली बच्चे उस टाइम पे, क्योंकि बच्चों की वो जो चाइल्डहुड पीरियड होता है और उस टाइम के जो थिंकिंग होती है वो एक अलग ही लेवल की होती है। तो वहाँ पर उन्होंने जो ऑथर है उन्होंने अपनी सारी अपनी बातों से, अपनी डिस्क्रिप्शन से, अपनी वर्डिंग से ही वहाँ की जो साइट है विलेज की, बोट ट्रैफिक और विलेज रिवर, इसकी जो डिस्क्रिप्शन है यही इतनी फैसिनेटिंग दी है कि हमें ऐसा लगता है कि हम वहीं पर ही पहुंच गए हैं। जो डिटेल्स है रिवर्स की, रेन्स की, वो सारे के सारे उनकी माइंड ऑब्जर्वेशन के बारे में बताते हैं कि उन्होंने बहुत ही कीनली अपने अपने जो टाउन है उसको ऑब्जर्व किया है। तो अब आते हैं कि वहाँ पर क्या होता था कि एक जगह पर तो होता था कि जहाँ पर पोस्ट ऑफिस होता था, जहाँ पर गोडेस टेम्पल भी होता था, जहाँ पर ईदगाह भी होती थी, क्रिकेट का मैदान, school, library, dispensary, hospital, post office, सब कुछ एक साइड पे होता था रिवर की एक साइड पे। और दूसरी साइड पर क्या है कि जो प्रोस्टिट्यूट्स हैं उनको उनकी उनका घर होता था। यहाँ पर उनकी इंडिकेशन क्या है, जो स्पिरिट ऑफ बॉयहुड होती है कि लोग उस टाइम पे बच्चे के किस तरह से लेते हैं, इस तरह के जो ब्रोदल्स होते हैं, जो प्रोस्टिट्यूशन हाउस होते हैं तो या फिर प्रोस्टिट्यूशन प्रोस्टिट्यूट्स होती हैं, उनके बारे में किस तरह से सोचते हैं, उनके बारे उनकी डिस्क्रिप्शन दी है। तो आगे उन्होंने सब कुछ बहुत ही ऑब्जर्व्ड आई से, बहुत ही कीनली सब कुछ ऑब्जर्व किया है और उसके बारे में सब कुछ लिखा है। उन उस टाइम पे क्या है कि जो पॉलिटिकल, कल्चरल, एस्थेटिक और जो जो भी रिलीजियस जो भी मोरल्स होते थे, जो भी वैल्यूज़ होती थी, उसके बारे में वो सारी डिस्क्रिप्शन दी है। तो वो आगे बताते हैं कि बहुत ही छोटा सा घर था, तालाब था, शहर को मतलब सारे के सारे घर को, सारे शहर को ठंडा पानी देता था। और यहाँ पर क्या है कि जो फेस्टिवल होते थे वो तो देखने लायक होते थे। रथ यात्रा निकलती थी जब कृष्ण फेस्टिवल होता था, जब कृष्ण जी का बर्थडे सेलिब्रेट किया जाता था, ऑलमोस्ट सितंबर के नियर अबाउट वहाँ पर सेलिब्रेशन होती थी। तो वो जो मेला होता था वहाँ पर कैसे जो बच्चे होते थे वो जाते थे, उन्हें नौकर की निगरानी में भेजा जाता था, स्पेशल अलाउंस मिलता था, पैसे उन्हें देकर भेजा जाता था, बस इससे ज़्यादा पैसे नहीं खरीदने हैं। कहाँ कैसा वहाँ का नज़ारा होता था, मानसून ऋतु होती थी, बादल और भगवान जी और जो धरती है वहाँ पर किस तरह का कैसा नज़ारा होता था, भगवान कृष्ण जी का झूला झूलना, एक तरफ मेला लगना, एक तरफ नदी का नज़ारा। तो उसने बहुत ही, जो राइटर है उन्होंने बहुत ही कीन ऑब्जर्वेशन की है उस टाइम पे जो भी फेस्टिवल सेलिब्रेशन वहाँ पर होती थी।
उस टाइम पे जो सोशल कल्चर लाइफ होती थी हिंदू मुस्लिम्स की, उन्होंने कैप्चर किया अपनी बहुत ही कीन मास्टरली सोलमिटी से। उन्होंने बताया है कि वहाँ पर उस टाइम पे कोई इतना डिफरेंस नहीं होता था, चाहे हिंदू फेस्टिवल होता था चाहे मुस्लिम फेस्टिवल होता था, लोग बहुत ही इंजॉय करते थे। वो कहते कि हम लोग चाहे हिंदू थे लेकिन हम लोग वेट करते थे कि कब अपने फेस्टिवल आता था, वो तो हम इंजॉय करते ही करते थे, लेकिन जब अक्टूबर में उनका भी फेस्टिवल आता था ईद फेस्टिवल, तब भी हम बहुत ज़्यादा इंजॉय करते थे। जब मेला लगता था तो अलग अलग तरह के व्यापारी, कारीगर, सौदागर, सौदागर ये सभी ढाका नारायणगंज से आते थे और किताबें बांधने वाले, जिल्द बांधने वाले वो भी आते थे। कुरान शरीफ की जो पुरानी उखड़ी हुई किताबें लाई जाती थी उनकी जिल्द बांधी जाती थी। और फिर जो नेक्स्ट जो रो है वहाँ पर हारमोनियम वाले होते थे। तो मेले में अलग अलग तरह की चीज़ें होती थी, जहाँ पर सस्ती भी होती थी, महंगी भी होती थी। कई कारीगर तो अभी ख़त्म ही हो गए हैं, जो सिल्क के कपड़े, मखमल की टोपियाँ जो उस टाइम होती थी वो उनके व्यापारी अलग ही होते थे। उसके बाद जब हिंदुओं का फेस्टिवल ख़त्म हो जाता है तो फिर आता था ईद का त्यौहार। उसको, उसकी भी उन्हें ऐसी ही भीड़, ऐसी ही वेट होती थी। वो वहाँ की प्रेयर तो देखने नहीं जा पाते थे, लेकिन वहाँ की भीड़ का उन्हें बहुत वेट होता था। कैसे वहाँ पर अलग अलग मुसलमान ज़मींदार लोग आते थे, हाथी पर, हाथियों पर आते थे, उनके लौटने की भी उनको बहुत वेट होती थी। जो हिंदुओं का फेस्टिवल है, यहाँ पर एक चीज़ बहुत ही स्पेशल उन्होंने ऑब्जर्व की, जो हिंदुओं का फेस्टिवल था वो था सीज़न से रिलेटेड, सीज़न से रिलेटेड अलग अलग जो फेस्टिवल है वो सेलिब्रेट होते थे। लेकिन जो मुस्लिम फेस्टिवल थे वो ह्यूमन एक्टिविटी से रिलेटेड थे, उसमें सीजन्स का इतना रोल नहीं था। लेकिन जो मुस्लिम फेस्टिवल्स है वो ह्यूमन एक्टिविटी से बिलोंग करते थे। तो जब ईद फेस्टिवल होता था वहाँ अलग अलग तरह के लोग, परिवारों, परिवार संगठन निकल कर आते थे। राइटर के सड़क, घर के सामने से ही सड़क से निकलते होते थे। जो जुलूस होता था, जो हाथियों का, उनको उनको नहलाया जाता, अच्छे कपड़े पहनाए जाते, बच्चों को भी अच्छे कपड़े पहनाए जाते थे, हाथियों का जुलूस भी होता था। और जो बच्चे उनको न्यू क्लोथ्स होते थे, लेकिन उनके चेहरे पर एक ना सोलनेस होती थी। उनको मतलब ये था कि हाँ हमें अच्छा सब कुछ मिल गया, लेकिन फिर भी मतलब वो शांति, वो अच्छा मतलब अच्छा दिखना तो ठीक है, लेकिन जो एक अंदर की खुशी होती है वो उन्हें फील होता हुआ ऐसे नहीं लगता था अकॉर्डिंग टू राइटर। तो यहाँ पर भी जो लोग हैं, जो मुस्लिम फेस्टिवल है वो भी बहुत अच्छे से उनका भी वेट होता था, वो भी बहुत इंजॉय से देखते थे, लोगों को घर जाने की वेट करते थे, लोगों का जुलूस देखते थे, हाथियों को कैसे सजाया जाता था, हाथियों को कैसे उनके उनके ऊपर जो तिलक लगाया जाता था, रंग लगाया जाता था, किस तरह से वो तेज से चलते थे, ये सब कुछ उन्होंने बहुत ही बहुत ही अच्छे से ऑब्जर्व किया और वहाँ पर देखा अपने चाइल्डहुड में।
सो फ्रेंड्स, यहीं पर ये चैप्टर ख़त्म होता है। मेनली यहाँ पर सोशल कल्चर जो वैल्यूज़ हैं जो उस टाइम पे हुआ करती थी बांग्लादेश में हिंदू और मुस्लिम के, उसके बारे में सारी डिपिक्शन। यहीं पर ये चैप्टर ख़त्म होता है। अगर आपको और भी कुछ चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक शेयर कीजिए, जितना हो सकता है ENGLISHPROWESS को सब्सक्राइब कीजिए। मैं हमेशा ही ऐसी वीडियोस लेकर आती हूँ, आगे भी लेकर आती रहूँगी। तो अगर आप जितना हो सकता है मुझे motivate करेंगे, मैं और अच्छी वीडियोस लाने के लिए और प्रेरित होती रहूँगी। Thank you so much.